दोस्तों जय हिंद। आप सभी का दिल से स्वागत करता हूं stock for money YouTube channel पर। फ्रेंड्स, आज मैं बात करने वाला हूं एक ऐसे मिड कैप कंपनी के बारे में जिसको अगर हम देखेंगे तो वो कंपनी अभी भी अपनी फेयर वैल्यू में मौजूद है। दोस्तों, इसका अगर हम पी की बात करेंगे तो अभी भी ये कंपनी जो है Low PE में ट्रेड कर रहा है। कंपनी का अगर हम बैलेंस शीट देखेंगे तो, तो काफ़ी शानदार बैलेंस शीट नज़र आता है। इसकी कर्जा भी बार, कर्जा के बारे में अगर बात करेंगे तो दोस्तों कर्जा काफ़ी कम है, यानी वो अपने कंपनी जो है अपने कर्जे को अपने काबू में रखा है दोस्तों। तो आइए सीधे चलते हैं कंपनी के ऊपर। जी हाँ दोस्तों, कंपनी का नाम है Linde India Limited. इसका अगर इस कंपनी का अगर हम पी देखेंगे तो अभी कंपनी का पी चल रहा है 12.23 में। इसके हिसाब से इसका अगर सेक्टर का पी देखेंगे तो वो है 44.25। सेक्टर के पी से ये काफ़ी कम, काफ़ी नीचे ट्रेड करने वाला कंपनी Linde India Limited. अगर आज की अगर हम बात करेंगे तो ये लगभग 5.21% की तेजी दिखाई है और 54 पॉइंट में ये क्लोजिंग दिया हुआ है, 54 पॉइंट ऊपर ये क्लोजिंग दिया है। इसका अगर आज की क्लोजिंग प्राइस देखेंगे तो दोस्तों 1097 रुपीज़ है। कंपनी के अगर बारे में अगर हम चर्चा करेंगे तो कंपनी करता क्या है। कंपनी दोस्तों, the company serves a variety of end markets including chemicals and refining. Company chemicals and refining में काम करता है, फूड एंड बेवरेजेस में काम करता है, electronics, health care, manufacturing and primary metals में काम करता है। Linde's industrial gases are used in countless application. इसकी जो गैस है दोस्तों ये बहुत सारे यूजेस में ये आता है लिंडे इंडस्ट्रीज का gases. From life saving oxygen for hospital, hospital में जो यूज होता है ऑक्सीजन, ये जो है लिंडे इंडिया ही बनाता है।
To high purity and speciality gases, speciality gases में ये काम करता है। फॉर इलेक्ट्रॉनिक्स मैन्युफैक्चरिंग में जो गैस यूज होता है इसमें भी लिंडे इंडिया काम करता है। और, और एक चीज़ दोस्तों जो जिसके बारे में बताना चाहूँगा, ये कंपनी जो है आप देख पा रहे हैं, थोड़ा जूम कर लेते हैं, ये दिखाना बहुत ही ज़रूरी है दोस्तों। कम, कम, कंपनी काम करता है hydrogen for manufacturing of hydrogen gas, hydrogen for clean fuels and much more. Hydrogen में भी ये काम करता है लिंडे इंडिया। दोस्तों Linde also delivers state of the art gas processing solutions, support customer expansion, efficiency improvements and emission reduction. तो मेरे आज इस कंपनी को चुनने के पीछे का मकसद ये है दोस्तों, मैं आपको चलिए एक आर्टिकल दिखाता हूँ जो आज ही आया है। इसमें आर्टिकल में बोला गया है, one of the major initiatives for the clean energy sector that the government announced in the union budget 2021 was the plan to launch a national hydrogen mission. मुद्दा यही दोस्तों, national hydrogen mission गवर्नमेंट का प्लान है आगे आने वाले कुछ सालों में और कुछ महीनों में भी बोल सकते हैं, कंपनी का प्लान है कि ये hydrogenmission को लॉन्च करने वाला है इंडियन गवर्नमेंट। और इस मिशन में इंडिया में कंपनी आता है Linde India. Though the plan was lined up, the budget did not specify the details of the scheme and what India's emissions were towards it. The Minister of New and Renewable Energy MNRE Secretary Indu Shekhar Chaturvedi told the, the media on February 9 that the government may come out with a draft on the mission in the next 2 month. Next 2 month में hydrogenmission के लिए ड्राफ्ट तैयार हो गया, तैयार होगा, ये बोलना है इंदु शेखर चतुर्वेदी, जो कि renewable energy minister of renewable energy के सेक्रेटरी हैं।
He is a look at India's road map in using hydrogen as an energy sources. इसका मतलब ये है दोस्तों, आने वाले साल में हाइड्रोजन का जो है यूज़ इंडिया में बहुत ही ज़ोरों शोरों से होने वाला है। तो आइए डिटेल में ये लिंडे इंडिया कंपनी को थोड़ा सा डिटेल में देखते हैं दोस्तों। अगर हम लिंडे इंडिया कंपनी की कंपनी इंफॉर्मेशन देखेंगे तो कंपनी का जो है रिजल्ट नेट प्रॉफिट में आपको बढ़ता हुआ नजर आएगा। ये 30 जून 2020 में इसका एक हज़ार नौ सौ उनचास लाख, जो कि बढ़ के तीन हज़ार चार सौ बहत्तर लाख हो गया है। इसके अलावा अगर कंपनी की हम शेयर होल्डिंग पैटर्न देखेंगे तो दोस्तों पूरा प्रमोटर के पास ही इसका होल्डिंग देखने के मिलेगा। 75% जो है होल्डिंग 70 प्रमोटर के पास ही मिलेगा और पब्लिक के पास सिर्फ 25% होल्डिंग अभी मौजूद है। अगर आज के डेट में कंपनी का अगर हम डिलीवरी की बात करेंगे तो हमको मिल जाएगा 35.09% की आज की डिलीवरी कंपनी में उठाई गई है दोस्तों, 35.09%। और आगे चल के कंपनी का अगर हम शेयर होल्डिंग पैटर्न देखेंगे, देख लिए तो प्रमोशन इनक्यूबेंस डिटेल अगर देखेंगे कोई भी शेयर प्लेस्ड नहीं मिलेगा यहाँ पर। लिंडे इंडिया द्वारा कोई भी प्रमोटर द्वारा कोई भी शेयर प्लेस्ड नहीं है। इसके आगे अगर हम पिछले एक महीने की इसका अगर डिलीवरी रिपोर्ट देखेंगे तो ये 12 जून 2021 से लेके 10 फरवरी 2021 तक का ये लिंडे इंडिया का डिलीवरी रिपोर्ट है दोस्तों। देखिए काफ़ी प्रॉमिसिंग नज़र आता है, 72.86% का डिलीवरी, 62.25%, 64, 68, 73, 74, 85, 83%, 55, 68, 74, 74, 60, 50। आज ही केवल आपको दिख रहा है 35.09% का। इसका मतलब है कंपनी में बहुत ही ज़बरदस्त जो है डिलीवरी उठाया जा रहा है दोस्तों। पिछले एक महीने का अगर डाटा देखेंगे तो हमको ये नज़र आता है कि हर दिन 50% से ज़्यादा डिलीवरी उठाया गया है Linde India Limited में। इसके आगे अगर हम कंपनी का बैलेंस शीट के ऊपर नज़र डालते हैं तो हमको देखने को मिल जाएगा कंपनी का, देखिए रिजर्व एंड सरप्लस कंपनी के पास रिजर्व एंड सरप्लस दो हज़ार इक्यावन करोड़ का reserve and plus plus long term borrowings, there is no long term borrowings of Linde India Limited. ये अ, अ, अपना बोरोइंग्स को काफ़ी हद तक कम किया है। पहले था एक हज़ार तीन सौ अड़तीस करोड़ का, फिर nine eighty nine, seven seventy six, four one six, then long term borrowing zero. Company का अगर हम दोस्तों शॉर्ट टर्म बोरोइंग की बात करेंगे तो ये है सिर्फ हमको देखने को मिल जाएगा आठ करोड़ फोर्टी सेवन लाख, जो कि पहले था two forty crore, one fifty crore, two forty crore, then eight point forty seven crore का शॉर्ट टर्म बोरोइंग कंपनी के पास अभी मौजूद है। इसके अलावा अगर हम कंपनी का कैश एंड इक्विवेलेंट देखेंगे दोस्तों, ये देखिए कैश एंड इक्विवेलेंट कंपनी का 240.86 करोड़ का कैश एंड इक्विवेलेंट देखने के लिए मिल जाएगा, 240.86 करोड़, जो पहले था 125.40 करोड़। दोस्तों कंपनी की अगर हम थोड़ा सा रिटर्न प्रोफाइल की बात करेंगे तो टिकर टेप वेबसाइट में देखिएगा दोस्तों, पिछले एक साल में रिटर्न जो है 48.26% का ये रिटर्न अपने इन्वेस्टर को दिया है, 48.26% का पिछले एक साल में। ये मार्च का अगर हम गिरावट देखेंगे कंपनी का तो मार्च में ये 413 रुपीज़ आ गया था दोस्तों। देखिए मार्च में इसका, मार्च में अगर देखेंगे तो इसका ये देखिए 425.85 से लेके ये पूरा सीधे तीर की चला जाके ये अभी ट्रेड करा है एक हज़ार नाइन्टी एट रुपीज़ में। अगर हम पिछले पाँच साल का रिटर्न देखेंगे तो कंपनी का पिछले पाँच साल का रिटर्न 309.06% का ये रिटर्न पिछले पाँच साल में दिया, दिया है। मैक्सिमम रिटर्न की बात करेंगे तो दोस्तों कंपनी जो है चालीस फोर्टी फाइव रुपीज़ से चालू हुआ था और कंपनी आज 55.20 से चालू होके कंपनी आज दोस्तों 1098.95 रुपीज़ का सफ़र जो है, लंबा सफ़र तय कर चुका है, कर चुका है। और ये रिटर्न के हिसाब में देखेंगे तो ये ज़बरदस्त रिटर्न 1739.24% का जो है मल्टीबैगर रिटर्न अपने इन्वेस्टर को ये कंपनी दे चुका है।
दोस्तों, कंपनी का अगर देखेंगे बैलेंस शीट बहुत अच्छा है और ये अभी भी Low PE में ट्रेड कर रहा है, जो कि 12 टू 13 पी में ट्रेड कर रहा है। इस लिहाज से अगर हम देखेंगे तो कंपनी बहुत ही शानदार नज़र आता है, फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग कंपनी है और इसको, इस कंपनी को आगे इंडिया में बहुत ज़्यादा स्कोप है दोस्तों हाइड्रोजन के ये में, हाइड्रोजन गैस के मैन्युफैक्चरिंग में। तो कंपनी जो है, आप कंपनी के ऊपर रिसर्च कर दे सकते हैं और इसको लॉन्ग टर्म के लिए अपने पोर्टफोलियो में जगह दे सकते हैं दोस्तों। मेरे हिसाब से कंपनी आगे चल के बहुत बड़ा मल्टीबैगर साबित हो सकता है। बस आज के लिए इतना ही। वीडियो अगर अच्छा लगा दोस्तों तो ज़रूर एक लाइक कर दीजिएगा। जय हिंद।